हिंदु धर्म में हनुमान जी को वीर्ता भक्ती और साहस का परिचाएक माना जाता है रामभक्त हनुमान रामायन में रावन की राक्षश सेना पर कहर बनकर तूटे थे और ना जाने कितने राक्षशों के हाथ पैर तोड़ दिये थे लेकिन आज हम आपको ऐसी जगे लिए चलते हैं जहां बजरंग बली तूटी हड़ियों का इलाज करते हैं जी हां मध्य प्रदेश के दमों से करीब 12 किलोमीटर दूरस्टित हनुमान मंदिर से लोगों की अध्वुत आस्था चुड़ी है कहा जाता है कि इस मंदिर में तूटी हुई हड़ियां अपने आप जुड़ जाती हैं माना जाता है कि हनुमान जी की कृपा से यहां तूटी हड़ियां अपने आप जुड़ जाती हैं माननेता है कि इस मंदिर में दवा खाने के बाद लोग खुद ही चलते हुए जाते हैं इस मंदिर में आने वाली लोगों को यहां के पुजारी ही दवाई देने का काम करते हैं 75 साल के सर्मन पटेल बीते 40 सालों से ये काम कर रहे हैं कहा जाता है कि मंदिर आने वाली लोगों से आखे बंद करके राम का नाम जपने के लिए कहा जाता है भक्त जैसे ही अपनी आँखों को बंद करता है पुजारी उन्हें कोई दवा खिलाते हैं साती भक्तों से इस दवा को चबा चबा कर खाने की सला दी जाती है पत्तियों और जड़ों से बनी इस दवा को खाने के बाद सभी को घर भेज दिया जाता है कहा जाता है कि इस ओशधी और हनुमान जी के आशिरवाद से हट्डियां अपने आप चुड़ जाती है आंतोर पर इस मंदिर में हर दिन दवाई दी जाती है लेकिन मंगलवाल का दिन सब के लिए विशेश रूप से निर्थारित किया गया है यहां आने वाले एक भक्त की माने तो कुछ दिनों पहले ही उसका पैर तूट गया था लेकिन बिना किसी डॉक्टरी इलाज के हनुमान जी के आशिरवाद से उसका पैर ठीक हो गया यही वज़े है कि बजरंग बली के इस मंदिर में हमेशा भक्तों का ताता लगा रहता है ब्यूरो रिपोर्ट